हनुमान जी के इस दिव्य मंत्र को पढ़ते ही शत्रु का मति बदल जाएगा। जी हाँ भक्तों, ये बात बिल्कुल सत्य है और ऐसा होता है क्योंकि हम जिस देवता के बारे में बात कर रहे हैं उनके बारे में आप अच्छी तरह से अवगत होंगे, जिनका मात्र नाम लेने से भूत प्रेत जैसी नकारात्मक शक्ति दूर भाग जाता हो, तो जब उनकी पूरी मंत्र का उच्चारण कर दिया जाए तो प्रेत रूपी दुश्मन से क्यों नहीं छुटकारा पाया जा सकता। कुछ लोग कमेंट में लिखते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है, तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि एक बार पवन पुत्र महाबली हनुमान जी पर भरोसा तो करके देखें भक्तों, हनुमान जी आपका भाग्य बदल देंगे। अगर आप अपने जीवन में शत्रु बाधा को पूरी तरह से खत्म करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें भक्तों। यदि आप इस वीडियो में बताए गए एक एक नियम को अच्छी तरह से पालन करते हुए करेंगे तो सभी प्रकार के दुष्ट आत्माओं का मति बदल सकता है और उसका मति बदलने के कारण वो आपके ऊपर वार नहीं कर पाएगा। शत्रुता को भूलकर वो आपसे दोस्ती करना चाहेगा भक्तों। तो आइए अब आपको साफ शब्दों में समझाता हूं कि इस मंत्र में ऐसा क्या है जिसका उच्चारण मात्र से दुश्मन का मति बदल जाता है। आप एक बात पर गौर करेंगे तो आपको समझ में आएगा भक्तों की आपका जो भी दुश्मन है उसके अंदर घमंड जरूर होगा, धन का घमंड हो या बल का, और यही घमंड उसका मति बदलने का कार्य करेगा, क्योंकि हनुमान जी का ये मंत्र अहंकार को दूर कर देता है। इस दिव्य मंत्र और उपाय से पहले आप इस अहंकार की कथा को सुनिए, किस प्रकार हनुमान जी के सामने बलवान बाली का अहंकार उसका मति बदल दिया। हनुमान और बाली के सामने की एक छोटी सी कथा के अनुसार बाली को इस बात का घमंड था कि उसे विश्व में कोई हरा नहीं सकता या कोई भी उसका सामना नहीं कर सकता। एक दिन की बात है, रामभक्त हनुमान वन में तपस्या कर रहे थे। उस दौरान अपनी ताकत के नशे में चूर बाली लोगों को धमकाता हुआ वन में पहुंचा और चिल्लाने लगा कि कौन है जो मुझे हरा सकता है, किसी ने मां का दूध पिया है जो मुझसे मुकाबला करे। हनुमान जी उसी वन में राम नाम जप से तपस्या कर रहे थे। बाली के चिल्लाने से उनकी तपस्या में विघ्न हो रहा था। उन्होंने बाली से कहा, वानर राज, आप अतिबलशाली हैं, आपको कोई नहीं हरा सकता, लेकिन आप इस तरह चिल्ला क्यों रहे हैं? हनुमान जी की यह बात सुनकर बाली भड़क गया। उसने हनुमान जी को चुनौती देते हुए यहाँ तक कह दिया कि रे वानर, तू जिसकी भक्ति करता है मैं उसे भी हरा सकता हूँ। राम का मजाक उड़ता देख हनुमान जी को क्रोध आ गया और उन्होंने बाली की चुनौती स्वीकार कर ली। तय हुआ कि अगले दिन सूर्योदय होते ही दोनों के बीच दंगल होगा। अगले दिन हनुमान तैयार होकर दंगल के लिए निकले ही थे कि ब्रह्मा जी उनके समक्ष प्रकट हुए। उन्होंने हनुमान को समझाने की कोशिश की कि वे बाली की चुनौती स्वीकार न करें, लेकिन हनुमान जी ने कहा कि उसने मेरे प्रभु श्री राम को चुनौती दी है, ऐसे में अब यदि मैं उसकी चुनौती को अस्वीकार कर दूंगा तो दुनिया क्या समझेगी, इसलिए उसे तो सबक सिखाना ही होगा। यह सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा, ठीक है, आप दंगल के लिए जाओ, लेकिन अपनी शक्ति का 10वां हिस्सा ही लेकर जाओ, शेष अपने आराध्य के चरण में समर्पित कर दो। दंगल से लौटकर यह शक्ति फिर हासिल कर लेना। यह सुनकर हनुमान जी मान गए और अपनी कुल शक्ति का 10वां हिस्सा लेकर बाली से दंगल करने के लिए चल पड़े। दंगल के मैदान में हनुमान जी ने जैसे ही बाली के सामने अपना कदम रखा, ब्रह्मा जी के वरदान के अनुसार हनुमान जी की शक्ति का आधा हिस्सा बाली के शरीर में समाने लगा। इससे बाली के शरीर में उसे अपार शक्ति का एहसास होने लगा। उसे लगा जैसे ताकत का कोई समंदर शरीर में हिलोरे ले रहा हो। चंद पलों के बाद बाली को लगने लगा मानो उसके शरीर की नसें फटने वाली है और रक्त बाहर निकलने ही वाला है। तभी अचानक वहां ब्रह्मा जी प्रकट हुए और उन्होंने बाली से कहा कि खुद को जिंदा रखना चाहते हो तो तुरंत ही हनुमान से कोसों दूर भाग जाओ, अन्यथा तुम्हारा शरीर फट जाएगा। बाली को कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन वह ब्रह्मा जी को यूं प्रकट देखकर समझ गया कि कुछ तो गड़बड़ है और वह वहां से तुरंत ही भाग खड़ा हुआ। बहुत दूर जाने के बाद उसे राहत मिली, शरीर में हल्कापन लगने लगा। तब उसने देखा कि ब्रह्मा जी उसके समक्ष खड़े हैं। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि तुम खुद को दुनिया में सबसे शक्तिशाली समझते हो, लेकिन तुम्हारा शरीर हनुमान की शक्ति का छोटा सा हिस्सा भी नहीं संभाल पा रहा है। तुम्हें मैं बताना चाहता हूं कि हनुमान अपनी शक्ति का 10वां भाग ही लेकर तुमसे लड़ने आए थे। सोचो यदि संपूर्ण भाग लेकर आते तो तुम्हारा क्या हाल होता। बाली यह समझ गया कि मैंने बहुत बड़ी भूल की थी। बाद में बाली ने हनुमान जी को दंडवत प्रणाम किया और बोला था, बल होते हुए भी हनुमान जी शांत रहते हैं और राम भजन गाते रहते हैं, और एक मैं हूं जो उनके एक बाल के बराबर भी नहीं हूं और उनको ललकार रहा था। मुझे क्षमा करें हनुमान। जैसा कि आपको बता दें कि सुग्रीव का भाई, अंगद का पिता, अप्सरा तारा का पति और वानर श्रेष्ठ ऋक्ष का पुत्र था बाली। देवराज इंद्र का धर्मपुत्र और किष्किंधा का राजा बाली, जिससे भी लड़ता था। लड़ने वाला कितना ही शक्तिशाली हो उसकी आधी शक्ति बाली में समा जाती थी और लड़ने वाला कमजोर होकर मारा जाता था। लेकिन बाली का घमंड उसे हनुमान जी के समक्ष टिकने नहीं दिया। भक्तों, अगर कोई व्यक्ति प्रभु राम और हनुमान के भक्ति में लीन रहता है तो उसके रास्ते में कितना ही शक्तिशाली दुश्मन खड़ा क्यों ना हो, उसे दुम दबाकर भागना ही होगा। व्यक्ति के अंदर अहंकार के साथ अत्याचार मिलकर जब दूसरों पर अत्याचार करने लगता है तो उसका पतन होना तय होता है।
ramayan के अनुसार बाली को उसके धर्मपिता इंद्र से एक स्वर्ण हार प्राप्त हुआ था। इसी हार की शक्ति के कारण बाली लगभग अजेय था। उसने कई युद्ध लड़े और सभी में वह जीता। इस स्वर्ण हार को ब्रह्मा ने मंत्रयुक्त करके यह वरदान दिया था कि इसको पहनकर बाली जब भी रणभूमि में अपने शत्रु का सामना करेगा तो उसके शत्रु की आधी शक्ति छिन्न हो जाएगी और यह आधी शक्ति बाली को प्राप्त हो जाएगी। यही बाली की शक्ति का राज था। तो आप पूरी तरह से अवगत हो गए होंगे कि प्रभु श्री राम और हनुमान जी की भक्ति के कारण प्राचीन काल से ही शत्रु बाधा से मुक्ति मिलते आ रही है। आप अपने शत्रु से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको भी प्रभु श्री राम और पवनपुत्र हनुमान जी की भक्ति में लीन होना होगा। भक्तों, मंगलवार ब्रह्म मुहूर्त में यानी सुबह 4 से 5 बजे के बीच हनुमान जी की पूजा पूरी श्रद्धा और नियम पूर्वक करके, यानी आप पूरी तरह से शुद्ध होकर शुद्ध आसन पर खुद बैठकर और हनुमान जी की मूर्ति को भी नए आसन, पीला या लाल वस्त्र पर रखकर हनुमान जी को स्नान, चंदन, पुष्प, भोग में तुलसी दल, जल अर्पित करके हनुमान चालीसा पाठ करने के बाद इस दिव्य एवं चमत्कारी मंत्र उच्चारण करने से पहले दाहिने हाथ में जल, पुष्प, अक्षत को लेकर अपनी मनोकामना एवं दुश्मन का नाम लेते हुए उससे छुटकारा पाने की विनती करके हाथ का जल हनुमान जी के आगे गिराकर हनुमान जी को प्रणाम करके सबसे पहले 108 बार सीता राम का जप करें। उसके बाद इस मंत्र का उच्चारण जितना हो सके उतना करें। 11, 21, 27, 51 या 108 बार करें। मंत्र इस प्रकार है भक्तों, कृपया शुद्ध उच्चारण करें। ओम हनुमान पहलवान पहलवान, बरस 12 का जबान, हाथ में लड्डू मुख में पान, खेल खेल गढ़ लंका के चौगान, अंजनी का पूत राम का दूत, छिन में कीलो नौ खंड का भूत, जाग जाग हड़मान हुकाला, ताती लोहा लंकाला, शीश जटा डग देरू उमर गाजे, वज्र की कोठड़ी ब्रज का ताला, आगे अर्जुन पीछे भीम, चोर नार चंपे ने सीन, अजरा झरे भरिया भरे, ई घट पिंड की रक्षा राजा रामचंद्र जी लक्ष्मण कुंवर हनुमान करें। मंत्र उच्चारण के बाद हनुमान जी के आगे नतमस्तक होकर मनोकामना पूर्ति एवं शत्रु से मुक्ति के लिए हनुमान जी से विनती करें। उसके बाद हनुमान जी की आरती करें। इस प्रकार रोज लगातार 21 दिन तक हनुमान जी की पूजा और मंत्र उच्चारण करने से आपकी सभी मनोकामना पूर्ति एवं शत्रु बाधा से मुक्ति अवश्य मिलेगी। भक्तों, अगर आपको ये वीडियो लाभप्रद लगा हो या फिर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके दरबार की घंटी जरूर बजा दें ताकि आपके जीवन को सुखमय बनाने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। धैर्य रखें और सही कर्म करें। प्रभु श्री राम और हनुमान जी आपके सभी कष्टों का निवारण अवश्य करेंगे।